नमस्ते भारत ये वीडियो आज मैं आप सभी के लिए आपके मेरे और इस देश के भविश्य को मत्यनजर रखते हुए बना रही हूँ आज बात होगी मोदी जी की जो कैबिनेट है उसके विस्तारी करण के बारे में उसकी जो ओवर हॉलिंग हुई है उसके अंदर बहुत सारी चीजें फेर बदल हुई है उसके बारे में बात करूँगी निवेदन आंति तक वीडियो देखेगा जिन लोगों ने चैनल नहीं सब्स्राइब किया वो भी कीजिएगा आप लोगों को पता है कि आज कैबिनेट का विस्तारी करण होना था और सुबे से अटकलों का बाजार मस्त गरम चल रहा था एकदम जैसे पकोड़े और समों से गरमा गरम चलते है ना बाजार में वैसे ही अटकले भी चल रही थी मेंस्ट्रीम मीडिया के किसी भी चैनल पर आप चले जाए ये हिंदी, इंग्लिश, रिजनल या सोशल मीडिया पर चले जाए अटकलों पर अटकले लग रही थी, ये मिनिस्टर बनेगा, उसको बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा, इसको ये मिल सकता है, उसको वो मिल सकता है, इसका इस्तिफा हो सकता है, बड़ी सारी चीजे हो रही थी, लेकिन अब उन सभी अटकलों पर पूर्ण विराम लग गय हैं उन्हों ने शपत आज MOS and Cabinet Ministers के तौर पर ले ली है 12 Resignation भी हुए है 12 मंत्रियों की विदाई भी हुई है इसमें बड़े Heavyweight Ministers हैं बहुत बड़े-बड़े मैं आपको बता देती हूँ जो हमारे सूचना प्रसारन मंत्री प्रकाश जावडेकर जी उनका रिजाइन हुआ है IT Minister रवी शंकर प्रशाद का रिजाइन हुआ है दो तो ऐसी ministry हैं जिनकी complete overhauling हो गई है एक health और दूसरा education शिक्षा मंत्रा ले और स्वास्त्य मंत्रा ले दोनों जगे से दोनों जगे के cabinet minister और M.O.S दोनों को ही हटा दिया गया है दोनों को ही बदल दिया गया है हर्शवर्दन जी, निशंक जी दोनों की विदाई हुई है और उनके साथ साथ उनके M.O.S की भी हुई है कारण आप सब लोग भी जानते हैं हम सब लोग जानते हैं और कई internal matters भी होते है अब जो विस्तारी करण हुआ है उस पर मैं आप लोग उसे बात करना चाहती हूँ 43 लोग, 43 में से बड़ा जो नंबर है या बड़ी जो बात है वो ये है कि 36 नए faces है 36 new faces have been inducted in this cabinet ये बहुत बड़ा number है इसमें से 11 महिलाएं है ये बहुत अच्छी बात है individually being a woman मुझे ये सुनकर के बहुत खुशी हुई है कि 11 महिलाओं को जगे दी गई है इस cabinet के अंदर जिसमें से 9 महिलाओं ने MOS के तौर पर शपत ग्रहन करी और 2 ने cabinet minister के तौर पर शपत ग्रहन करी है मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई उसके अलावा other backward classes को बहुत बड़ा representation दिया गया है इस reshuffle के अंदर इस overhauling के अंदर 27 minister OBC कोटे से आए है नई cabinet के अंदर जो again एक बहुत ही इतिहासिक निरणे लिया है मोदी जी ने ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ ये बहुत बड़ा number है अब ये जो मंत्रियों की संख्या है वो total NDA के सरकार में हो जाती है 77 आज के शपत ग्रहन के बाद जिस में से 73 भारतिय जनता पार्टी के MPs है चाहे लोग सभा या राजय सभा के और चार जो MP है वो घटक दल से आई हुए है और सबसे खूबसूरत बात ये है कि इस overhauling के अंदर इस शपत ग्रहन के अंदर या इस विस्तारी करण के अंदर हरे एक चीज को ध्यान में रखा गया है शिक्षा को आपके महिलाओं को OBCs को और हर राज्य को हर एक व्यक्ति को complete representation देने की पूरी प्रयास की गई है यानि कि बहुत अच्छी तरीके से brainstorming किया गया है बहुत सोच विचार के बाद ये विस्तारी करण हुआ है और बड़े सारी लोगों को बहुत तकलीफ हो रही है खास फार पर Congress Party को Congress Party ने हाई तोबा मचा रखी है कि Health Minister का क्यूं resignation कर दिया और इसका क्यूं नहीं हुआ उसका क्यूं नहीं हुआ इनका तो कामी है मतलब इनके यहाँ पे तो कुछ नहीं यह होगा वो होगा बहुत चीजें हो रही थी लेकिन अब कुछ तो ऐसे नाम है जो चल रहे थे वो नाम है जैसे जोतिरादित्यासिंद्या सरवननन सोनवाल पशुपती पारस इन में से कई ऐसे नाम है जो पहले से लगाता चल रहे थे इसमें से मेरे को खास तोर पर सरवानन सोनोवाल जी ने जब शपत ली जब मैं उनको शपत ग्रेंड करते वे देख रही थी मुझे बहुत अच्छा लगा उसके बाद उनको कविनेट मिनिस्टर के तौर पर आज शपत दिलाई गई है नारायन राने को भी दिलाई गई है महराष्टर से भी बड़े सारे लोग आए है यूपी से बड़े सारे लोग आए है मनिपूर से भी मिनिस्टर आए है तो तमाम जगे से हर राज्य से से मिनिस्टर लिए गए हैं, गुजराथ से मिनिस्टर लिए गए हैं, उत्राखंड से अजयभर जी को M.O.S की शपत दिलाई गई है, उनको मैंने व्यक्तिकत तौर से काफ करते वे देखे हैं, बहुती बढ़िया तरीके से काम करते हैं, लीडर ओफ उत्राखंड पी नहीं ह उनके जो बैग्राउंड है, उसको मत्य नजर रखा गया है, बड़े सारे डॉक्टर्स, बड़े सारे लॉयर्स, MBA किये हुए लोग, बहुत लोगों को यहां पर शामिल किया गया है, 35 वर्ष के जो वो युवा बियर्ड वाले शपत ग्रहन कर रहे थे, सबसे आंत में उन् अपना प्रोफेशन मान करके उसमें पार्टिसिपेट जरूर करना चाहिए, क्योंकि जब आप नई एनरजी के साथ जाओगे सिस्टम के अंदर नई, एनरजी नए आइडियास इंफ्यूज करोगे, तभी तो देश बदलेगा, खाली कृप मानने से या बात करने से कुछ नहीं होता है, जमीन पर काम करना या सिस्टम के अंदर रहकर के सिस्टम को बदलना बहुत जरूरी होता है, तुम ये बहुत सारी चीजें हैं, जो नहीं हुई है, बहुत अच्छी हुई है, परशुपति पारस जो एलजेपी के नेता है, उन पर चिराग पासवान ने फाइनली उन्होंने भी कैबिनेट मिनिस्टर के तौर पर शपत ले लिये, बाबुल सुप्रियों को हटाया गया, मुझे लगा कि बहुत सही निरना लिया, क्योंकि जब वेस बिंगॉल के अंदर चुनाओं के बाद हिंसा हुई थी, उसके बाद बाबुल सुप्रियों अप अपने लोगों के आगे खड़े हो के पत्थर गाली और जौरत पड़े तो गोली भी खाए, तो ये डिशिशन मुझे बहुत अच्छा लगा, बड़े सारे डिशिशन रिपोर्ट कार्ट के आधार पर हुए है, मोदी जी हर मिनिस्टर और हर मिनिस्टरी के साथ बैठ करके उन्होंने एक-एक चीज, एक-एक रिपोर्ट कार्ट को चेक किया है, 1 to 10 के परामिटर्स पर सब को जच किया है, उनकी मार्किंग करी है और उसी के बेसिस पर कुछ लोगों की विदाई हुई है, और बहुत सारे लोगों को प्रमोट भी किया गया है, एलिवेट भी किया जाएगा आपको इंडक्ट भी किया जाएगा और नहीं करोगे तो फिर समय आपको नहीं दिया जाएगा इसके अलावा कॉंग्रेस पार्टी के लिए भी एक सटल मेसेज है कि अगर कॉंग्रेस पार्टी से लोग भाजप में आते हैं और केवल महत्व कांख्शाओं के आधा सर्माजी को मिला तो यह तमाम सारी चीजें हैं जो निकल करके इस कैबिनेट ओवर हॉलिंग से या विस्तानी करन से निकल करके आई हैं जो मुझे समझ में आया मैंने आप सब लोगों को बता दिया आप लोगों से निवेदन के अपना पॉइंट औफ यू कमेंट के माध् आईएगा अगले वीडियो के माध्यम से आप लोगों के बीच में चल्द हाजिर होंगी तिल देन स्टे सेब से ब्लेस्ट आंड जैन्ग